जय हिंद बच्चों, apna School Online चैनल में आपका स्वागत है। आज हम science में class8 में chapter4 को रीड करेंगे। चैप्टर है force and pressure. तो ये स्टार्ट, आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बी है, we all, we all know that the motion is integral part of our life. देखिए, जो मोशन है वो हमारी लाइफ का एक बहुत ज़रूरी पार्ट है, जैसे कि हम जानते हैं। इन class7 हमने क्या पढ़ा था, talked about the details of the motion of an object. कि एक ऑब्जेक्ट है उसकी डिटेल्स के बारे में पढ़ा था, जो मोशन है ऑब्जेक्ट का किसके अलोंग ए स्ट्रेट लाइन। तो we know that motion of a object can be uniform and non uniform. और हमें पता है कि नेचर वाइज जो किसी ऑब्जेक्ट का मोशन है वो यूनिफॉर्म हो सकता है या नॉन यूनिफॉर्म हो सकता है। मीन्स वो यूनिफॉर्म मीन्स वो इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करेगा तो यूनिफॉर्म है। अगर उसकी जो स्पीड है वो टाइम के साथ कम ज़्यादा होती रहेगी तो उसको कहते हैं नॉन यूनिफॉर्म मोशन। तो however we have not yet looked at the cause of motion, लेकिन हमने अब तक ये नहीं पढ़ा कि मोशन का कॉज क्या है, मोशन क्यों होता है। तो when and why does the speed of the object change with time. तो देखिए, हमने ये नहीं पढ़ा उसमें कि व्हेन मैंने कब एंड वाई मैंने कैसे जो स्पीड है ऑब्जेक्ट की वो चेंज करती है समय के साथ, जिसके कारण यूनिफॉर्म मोशन और नॉन यूनिफॉर्म मोशन होता है। तो we all know that the object is at rest does not start moving on its own. हमें सबको पता ही है जैसे कि, कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो रेस्ट पे है वो मूव नहीं करेगा अपने आप on its own. Some effort is needed to make it move. कुछ जोर लगाना पड़ेगा, कुछ एफर्ट लगानी पड़ेगी, कोशिश करनी पड़ेगी उसको मूव करने के लिए। From our every day experience, हमें आ, हमारे डेली एक्सपीरियंस से ये know, we know that we have to push और पुल ए टेबल और चेयर और अलमीरा if we wish to change its position in the room. देखिए, हमें पता है अपने डेली एक्सपीरियंस से कि अगर रूम में हमें पोजीशन को चेंज करना है किसकी, टेबल की, चेयर की, अलमीरा की, तो हमें उनको पुल या पुश करना पड़ेगा। When we push और पुल एन ऑब्जेक्ट, जब हम किसी चीज़ को पुल या पुश करते हैं, we are exerting a force, तो हम क्या कर रहे हैं, उस पर एक force लगा रहे हैं। A football at rest has to be kicked to send it to a over a distance. तो देखिए, एक फुटबॉल जो रेस्ट पे है उसको किक मारते हैं ताकि वो लॉन्ग डिस्टेंस पे ओवर डिस्टेंस कुछ डिस्टेंस ट्रेवल कर सके। We again say that we are exerting a force on it, हम ये कहते हैं कि हम इस पर force लगा रहे हैं। We therefore say that we exert a force when we push, pull और किक और लिफ्ट एन ऑब्जेक्ट। तो इट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि जब भी हम किसी बॉडी को पुल, पुश, किक या लिफ्ट करते हैं तो उस पर हम force लगा रहे हैं। तो in all this condition situations, इन सभी सिचुएशंस में some kind of external agency, कुछ बाहर से हमें एफर्ट चाहिए, वो चाहे मस्कुलर एफर्ट है या कुछ और एफर्ट है जो इन्वॉल्व है And its effect can be noticed और फेल्ट क्वाइट इजीली, और इसका जो इफेक्ट है उसको हम नोटिस कर सकते हैं, आसानी से समझ सकते हैं, फील कर सकते हैं। It follows that we need an external force to move a body from its rest position. तो ये देखिए बिल्कुल, अ, इस, इसका ये फॉलो क्या करती है ये सिस्टम को कि हमें ज़रूरत है एक्सटर्नल force की बॉडी को मूव करने के लिए फ्रॉम इट्स रेस्ट पोजीशन, और to stop a moving body, जहाँ फिर एक मूविंग बॉडी है उसको स्टॉप करने के लिए। तो देखिए फॉर एग्जांपल बात करें तो we can stop a ball rolling down और एन इंक्लाइंड प्लेन। एक देखिए बॉल जो कि रोल कर रही है एक इंक्लाइंड प्लेन से, उसको हम रोक सकते हैं by applying a force against its जो है डायरेक्शन ऑफ मोशन। इसकी डायरेक्शन जो है मोशन की उसके उल्ट force लगा के उसको रोक सकते हैं। We can thus say that force ये पुल और पुश, तो इसलिए जो force है वो पुल और पुश है, which comes into play when there is an interaction of one object with the another object. तो देखिए ये force क्या है, एक पुल और पुश है जो प्ले मीन्स मौजूदगी में आती है, प्ले आती है मीन्स एग्जिस्ट करती है। When there is interaction means कोई दो बॉडीज़ की आपस में कोई इंटरेक्शन मीन्स कोई आपस में एक्शन करती है, आपस में कुछ उनका संपर्क बनता है। तो for example when we wish to change the position of study table in our room, जैसे कि हम मान लीजिए हमारी इच्छा है कि हम चेंज करें पोजीशन की, पोजीशन को किसकी, स्टडी टेबल की रूम में, तो क्या करना पड़ेगा, we have to push it, हमें इसको पुश करना पड़ेगा। The study table does not move due to its our presence alone, हमारे सिर्फ वहाँ होने से नहीं वो मूव करेगा, लेकिन उस पर एफर्ट लगानी पड़ेगी हमारी तरफ से। तो there has to be an interaction mean pull और पुश होनी चाहिए between us and the study table. तो हमारे और टेबल के बीच में कुछ एक्शन होना चाहिए जो पुल और पुश के फॉर्म में होगा, तभी वो मूव करेगा। तो the study table begins to move in the direction, तो स्टडी टेबल जो है उस डायरेक्शन में मूव करेगा इन डायरेक्ट, जिस डायरेक्शन में हमने force लगाया है। तो मान लीजिए ये स्टडी टेबल है, इसको अगर हम इधर से मूव करेंगे तो ये इसी डायरेक्शन में जाएगा, तो जिस डायरेक्शन में मूव करेंगे उसी में ही जाएगा। तो, तो देखिए एक्टिविटी है, गिवन आर सम सिचुएशन दी गई है डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स की, हमें आइडेंटिफाई करना है। Can the effort, effort be called force, क्या इसको हम force कह सकते हैं? Is there any interaction between the two concern objects, क्या ये दोनों कंसर्न बॉडीज के बीच में कोई एक्शन मीन पुल और पुश है या नहीं है? तो देखिए फर्स्ट है drawing a bucket from the well, तो एक्शन क्या है, देखिए हम ड्रॉ करने के लिए बकेट को निकालने के लिए हम उसको पुल करेंगे, पुल करेंगे इसको। तो देखिए एफर्ट क्या है, इसमें लगी ना एफर्ट, यस एफर्ट लगी। तो नेक्स्ट में does the effort involve in interaction, yes बिल्कुल सही है, दोनों बॉडीज के बीच में इंटरेक्शन हुई तभी वो हुआ। नेक्स्ट ओपनिंग और क्लोजिंग ए टेबल ड्रॉ, तो ओपन करने के लिए क्लोज करने के लिए पुल या पुश करेंगे, तो इसमें भी एफर्ट लगेगी, तो इसमें भी दोनों ऑब्जेक्ट जो इंटरेक्शन होगा तभी होगा। आगे है squeezing wet clothes for dry, तो देखिए कपड़े निचोड़ने से क्या होता है, इसमें हम क्या करेंगे उसको ट्विस्ट करेंगे, उनको क्या करेंगे हम ट्विस्ट करेंगे। तो ट्विस्ट करने में देखिए एफर्ट लगी, यस।
इधर भी इंटरेक्शन हुआ तभी तो हुआ वो। पैडलिंग करते हैं साइकिल को तो हम क्या करते हैं, उसको पुश करते हैं या रोटेट करते हैं उनको अपने फीट के साथ। तो देखिए इसमें भी एफर्ट लगी, force लगा तभी वो हो पाया, नहीं हो नहीं पाता। तो इसलिए एफर्ट जो है इन्वॉल्व की, जो उसमें इंटरेक्शन मीन दोनों बॉडी के पैडल और फीट के बीच में इंटरेक्शन था। इसी तरह मूविंग करना है, एक लोडेड ट्रॉली को, ट्रॉली को मूव करना है तो उसको हम पुल करेंगे, एफर्ट लगी इसमें भी यस, और दोनों बॉडीज के बीच में एक्शन हुआ तभी हुआ पॉसिबल। इसी तरह ही हॉकी प्लेयर का केस है। तो नेक्स्ट देखिए, फ्रॉम द अबव एक्टिविटी, ऊपर वाली एक्टिविटी से we can interfere that a force comes into play only when at least two objects interact with each other. तो इससे हमें पता लग गया कि force कब लगता है, force कब कहते हैं लगा हुआ कि जब दो बॉडीज के बीच में कोई इंटरेक्शन मीन्स कोई पुल या पुश लगती है आपस में, तब कहते हैं कि कोई force लगा है। तो thus interaction of one object with another is can be result in the force between the two objects. तो जब भी कोई बॉडी एक दूसरे के साथ कोई पुल या पुश करती है, इंटरेक्ट करती है, तो हम कह सकते हैं कि इसका रिजल्ट क्या है, force है दोनों बॉडीज के बीच में जो एक्ट कर रहा है। तो आइए बात करते हैं force की। तो now we can say that force is a pull और पुश। तो force क्या है, पुल या पुश है अपॉन एन ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट पे जो लग रहा है, resulting from its interaction with another object, जो कि दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में इंटरेक्शन मीन उनके आपसी पुल या पुश के कारण, उनके कुछ रिलेशन के कारण हो रहा है। तो whenever there is some interaction between two objects, जब भी दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में कोई आपस में इंटरेक्शन, आपस में एक दूसरे के ऊपर कोई एक्शन लगा रही है वो दो ऑब्जेक्ट्स, तो हम कह सकते हैं कि some force acts between them, कि उनके बीच में कोई force लग रहा है। तो व्हेन द इंटरेक्शन सीजेज, जैसे ही वो दो बॉडीज के बीच में जो एक्शन था वो सीज हो जाएगा, रुक जाएगा, force between them no longer exist, उनके बीच का जो force लग रहा था वो भी रुक जाएगा, वो भी नो लॉन्गर एग्जिस्ट करेगा, अब बंद हो जाएगा। तो force exist only as the result of the some interaction. तो जो force है वो दो बॉडीज के बीच में जो इंटरेक्शन है उसी के कारण लग रहा है। तो देखिए इसमें जैसे पिक्चर देख सकते हैं, ब्लॉक पुलिंग ए कार्ट, देखिए जो बुल्स हैं ये कार्ट को खींच रहे हैं तो इसका मस्कुलर force लग रहा है, तो ये बुल और ये बॉडी के बीच में इंटरेक्शन है तभी ये आगे मूव कर रही है। इसमें देखिए डू यू नो है force does not always involve efforts by the living beings. तो देखिए force के क्यों क्या नहीं चाहिए, हमेशा एफर्ट्स नहीं चाहिए, मीन पुल पुश नहीं चाहिए किससे, लिविंग थिंग्स से, ह्यूमन ह्यूमंस और एनिमल्स से, मतलब कि इसके अलावा भी हो सकता है ये। Force can also be due to many natural causes, natural कई नेचुरल तरीकों से भी ये जो है एफर्ट उसकी हो सकती है। We may not be able to see such forces, हम ऐसे फोर्सेज को देख नहीं सकते जैसे कि ग्रेविटी force हो सकता है। Such forces but can still feel, हम इनको फील कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, जैसे कि ग्रेविटी force है, मैग्नेटिक force है। इसमें क्या है, ह्यूमंस और एनिमल्स का जो एफर्ट नहीं लगता, लेकिन ये फोर्सेज जो है एग्जिस्ट करते हैं।
तो ये बात करते हैं इफेक्ट्स ऑफ द force की, force क्या क्या अफेक्ट कर सकता है। तो फर्स्ट है change in the state of the motion. तो देखिए जो force है वो किसी चीज़ का जो है उसका जो स्पीड है वो चेंज कर सकता है, उस स्पीड को कम ज़्यादा कर सकता है, उसके डायरेक्शन ऑफ मोशन में उसकी, और both is described as a change in its state of motion. तो देखिए कोई जो force है वो किसी बॉडी का मोशन जो है उसको चेंज कर सकता है। देखिए फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एग्जांपल है एक्टिविटी में, टेक ए रबड़ बॉल, एक रबड़ बॉल ली हमने, प्लेस किया इसको स्मूथ सरफेस पे इस तरह के, तो जेंटली हमने उसको पुश किया, पुश करने से क्या है बॉल आगे की तरफ मूव करनी शुरू हो गई। तो नाउ पुश इट हार्डर, इसको और पुश किया हार्ड से, तो देखोगे क्या करेंगे इसकी स्पीड बढ़ जाएगी। डज इट इंक्रीज, तो स्पीड क्या है इंक्रीज होगी ना कि डिक्रीज होगी। तो सेकंड केस क्या है, roll the ball on the table top, table top के बॉल को रोल करना है। Now push against the motion, जिधर के मोशन कर रही है उसकी तरफ उसको पुश करना है। What do you observe in this case, speed of the ball क्या है, अब क्या होगी देखिए push against the motion, push mean उसके उल्टी तरफ उसको प्रेस करना है, तो क्या करेंगे बॉल की जो स्पीड है वो डिक्रीज हो जाएगी और वो रेस्ट पे आ जाएगी। इसी तरह next pull the ball at an angle, एक एंगल पे उसको हम जब पुश करेंगे तो देखिए उसकी जो स्पीड है वो चेंज हो जाएगी, उसकी डायरेक्शन ऑफ मोशन जो है बॉल की वो चेंज हो जाएगी। तो change the angle of your hand, जैसे हम एंगल हैंड का चेंज किया उसकी डायरेक्शन ऑफ मोशन भी चेंज होगी उसके अकॉर्डिंग। तो इसका एफर्ट क्या है, अफेक्ट क्या है, तो डायरेक्शन ऑफ मोशन जो है वो भी बॉल की चेंज हो गई। तो फ्रॉम द अबव एक्टिविटी हमने क्या पता लगा कि force applied on a object may change its speed, direction of motion और बोथ। तो मीन्स जब भी हम किसी बॉल के ऊपर force लगाएंगे जो उसकी जो मोशन है उसका जो स्पीड है वो कम ज़्यादा हो सकती है और उसकी जो डायरेक्शन ऑफ मोशन की वो चेंज हो सकती है, वो डिपेंड करता है किस तरह से force लगाया जा रहा है। तो we also realise that if the applied force act on the body along the direction of motion, अगर वो force उसकी डायरेक्शन में लग रहा है जिस डायरेक्शन में मूव कर रही है तो स्पीड बढ़ जाएगी, अगर उसकी उल्टी डायरेक्शन में लगता है ऑपोजिट में तो उसकी स्पीड रिड्यूस हो जाएगी। और थर्ड है if the force acts an angle, अगर force किसी एंगल पे लगता है बॉडी में जो मूव कर रही थी तो वो उसकी स्पीड को चेंज कर देगी, उसके मोशन को चेंज कर देगी, उसकी डायरेक्शन ऑफ मोशन को चेंज कर देगी। तो देखिए इसमें है do you know when a very small body hits a very large body the force acting on the both of the bodies are equal in magnitude but opposite in direction. मान लीजिए एक हैवी बॉडी है, एक स्मॉल बॉडी है, दोनों आपस में टकराई, तो देखिए जो नेट उनके जो उनमें जो बॉडीज में जो अपना मैग्नीट्यूड था उनका फोर्सेस का, the force acting on the both bodies है इक्वल हैं और अपोजिट है इन डायरेक्शन में। तो इसके लिए जो प्रोड्यूस है, इसके लिए जो एफर्ट इफेक्ट जो प्रोड्यूस्ड है स्मॉल बॉडी में वो ज़्यादा है और to, to the effect force on the large body. तो लार्ज बॉडी में जो इफेक्ट था वो कम था और जो, अ, स्मॉल बॉडी उसमें इफेक्ट ज़्यादा हुआ। तो अब देखिए अवर कॉमन एक्सपीरियंसेस हमें क्या बताते हैं कि that many times application of force does not result in change on the state of rest और, अ, मोशन ऑफ द बॉडी। भी कई बार क्या होता है जो बॉडी में कोई force लग रहा है वो ना तो उसकी स्टेट चेंज कर रहा है भी वो रेस्ट पे है मोशन पे है, ना ही उसका मोशन चेंज कर रहे हैं। तो for example we do not observe any motion when we try to push a heavy stone. जब हम मान लीजिए कोई बड़े हैवी स्टोन को पुश कर रहे हैं तो ना उसकी स्टेट मीन वो मोशन में आता है ना ही वो मूव करता है। तो a force may not therefore always succeed in bringing a change in the motion of the body. तो ये जरूरी नहीं है कि जब भी force लगेगा तो ये बॉडी जो है वो उसमें कुछ चेंज आएगा उसकी स्टेट में, मोशन में या रेस्ट में। Sometimes it only tends to do so. कई बार ये कोशिश करता है, जैसे कि हम बड़ी चट्टान को पुल या पुश करें तो वो हमसे हिलेगी नहीं, तो जस्ट हम उसमें एफर्ट लगा रहे हैं, वो मूव नहीं हुई। सेकंड इसमें क्या है, change in size and shape of the object. Effort क्या है, आप देखिए जो रिजल्ट क्या है force का, सेकंड क्या है इसमें, ये साइज और शेप जो ऑब्जेक्ट की वो चेंज कर सकता है। We know that to make chapati, chapati बनाने के लिए फर्स्ट भी क्या करते हैं हम, पहले जो आटा गूंदते हैं रॉक, उसके बाद then roll it between the palms, palms के बीच में रोल करते हैं, इसको स्फेरिकल बनाते हैं। We can change the shape of the an inflated balloon की हम शेप बदल सकते हैं उसको प्रेशर डाल के दोनों तरफ से, by pressing gently between our palms, अपनी हथेलियों के बीच में पकड़ के दबा के। Some of the, some of us might have a chance, उसको चांस मिला होगा ऑब्जर्व करने का पॉटर्स वर्क एट हो, पोटर्स को, ए, वो काम करते होते हैं, वो मिट्टी के बर्तन बनाते होते हैं। तो पोटर क्या करता है, makes the pots of different sizes and shapes from the needed clay. तो इन ऑल these situation वो क्या करता है, चेंज करता है साइज को, शेप को, और बोथ जब दोनों साइज और शेप भी, मीन साइज मैंने उसका साइज कम ज़्यादा करना है, शेप मीन उसकी बनावट को बदलना, और बोथ वो दोनों due to the force applied on them, उनके ऊपर force लगाकर। अब देखिए we can now say that a force क्या कर सकता है, किसी ऑब्जेक्ट को मूव कर सकता है फ्रॉम रेस्ट, कोई रेस्ट में था उसको मूव मूवमेंट में ला दिया, उसकी स्पीड को चेंज कर सकता है, कम ज़्यादा कर सकता है, उसकी डायरेक्शन ऑफ मूविंग स्पीड को जो डायरेक्शन में मूव कर रहा था उसकी वो स्पीड, उसकी वो डायरेक्शन चेंज कर सकता है, किसी बॉडी में उसके चेंज कर सकता है साइज में, उसको कम ज़्यादा कर सकता है साइज, उसकी शेप बदल सकता है बैलून पे जैसे एग्जांपल थी, और कॉज टू मोर और ऑल, और ये इन इस तरह की दो, दो सौ चार या सभी की तरह भी एफर्ट्स कर सकता है force किसी बॉडी पे एक्ट करके। तो देखिए एक्टिविटी है, try to analyse these situations. A batsman hits a cricket ball for six, तो जैसे ही बैट्समैन ने किक किया बॉल को तो बॉल क्या होगी, बॉल का जो चेंज थी होगी उसकी स्पीड भी चेंज होगी और साथ के साथ उसकी डायरेक्शन मोशन डायरेक्शन जो मूविंग की वो भी चेंज होगी। इसी तरह goalkeeper saves a goal by kicking the ball away, तो इसी तरह जो गोलकीपर है वो बॉल को सेव करता है, उसको किक मारता है बॉल को दूसरी साइड में, जैसे कि फुटबॉल केस में, तो वो क्या कर रहा है, उसकी स्पीड बढ़ा देता है, साथ ही साथ उसकी डायरेक्शन को चेंज कर देता है।
नेक्स्ट हमारे पास डू यू नो में an object continue to motion, एक ऑब्जेक्ट जो मोशन में रहना चाहेगा with the same speed, same speed के साथ, सेम डायरेक्शन के साथ, उसी डायरेक्शन में, unless acted upon by unbalance force. जब भी किसी बॉडी के ऊपर कोई अनबैलेंस force की अलग से कोई force नहीं लगेगा, वो मोशन में उसी स्पीड में उसी डायरेक्शन में मूव करती रहेगी। It is a natural tendency of object to resist any change in their state और रेस्ट और मोशन। तो देखिए हर चीज़ की एक नेचुरल टेंडेंसी में एक आदत है क्या ऑब्जेक्ट की, वो रजिस्ट करता है। क्या करता है रजिस्ट, किस चीज़ को इनकार करता है, भी अपनी बॉडी का जो रेस्ट या मोशन उसको चेंज नहीं करता। मीन अगर वो मोशन में तो मोशन में रहना चाहेगा, अगर वो रेस्ट में तो रेस्ट में रहना चाहेगा। इस रूल को क्या कहते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया। नेक्स्ट हमारे पास factors associated with the magnitude of force needed. तो देखिए हमें कितना force लगाना चाहिए, इससे रिलेटेड फैक्टर्स की बात करेंगे। We know that harder we kick a football, जितनी हार्ड किक मारेंगे फुटबॉल को, fast it moves. It means greater the applied force, जितना ज़्यादा force लगाएँगे उतनी ही ज़्यादा चेंज होगी उसकी स्पीड में। कंसीडर ए लाइटर मास, मान लीजिए कार है एंड ए हैवी मास एक तरफ लोडेड ट्रक है, पार्क किए गए हैं हॉरिजॉन्टल रोड पे। We all know that our experience that a much greater push is needed to move the truck than the car. तो मान लीजिए एक ट्रक है, एक कार है, दोनों को पुश करना है, अगर वो खड़े हैं उसको स्टार्ट करने के लिए, तो हमें ट्रक को ज़्यादा force लगाना पड़ेगा क्योंकि वो हैवी है। Now suppose we apply the same force, मान लीजिए हम दो, दोनों में सेम force लगाते हैं सेम टाइम के लिए, कार को भी और ट्रक को भी, तो क्या है कार ज़्यादा पिक कर लेगी speed rather than the truck. तो ट्रक कम मूव करेगा लेकिन कार उतने ही force में ज़्यादा मूव कर लेगी, ग्रेट स्पीड से इंक्रीज हो जाएगी। वी थस रियलाइज दैट, इससे हमें क्या पता लगता है कि mass of an object and value of change in its speed जो है आर बोथ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं जिससे हमें डिटरमिन लगता, पता लगता है कि force कितना लगाना है। तो मीन्स किसी बॉडी के ऊपर कितनी स्पीड चेंज हुई उसकी और कितना उसकी बॉडी का मास है, ये दोनों फैक्टर्स के ऊपर हमें पता लग, हम बेस पे हम पता लगा सकते हैं कि कितना force लगाना पड़ेगा किसी बॉडी को मूव करने के लिए। नेक्स्ट डू यू नो, देखिए ये स्प्रिंग बैलेंस है जिससे हम वेट करते हैं। इसमें देखिए ये रिंग है पकड़ने के लिए, उसको हैंग करने के लिए ये हुक है जिसको चीज़ को हम, हमने वेट करना उसको इसमें फंसा लेंगे। ये ग्रेजुएटेड स्केल है जिस पर रीडिंग आएगी, ये पॉइंटर है तो इसमें हैंग करके जैसे हम इसको रीडिंग देंगे तो जितने भी रीडिंग आएगी उतनी केजी हो जाएगा। तो इसको कहते हैं स्प्रिंग बैलेंस। ये एक सिंपल डिवाइस है जो मीरिंग, मियर करने में यूज आती है force acting on a body. तो it consist of a coiled spring, इसके अंदर एक कॉइल्ड सी स्प्रिंग है जिसके साथ एक पॉइंटर लगा हुआ है। तो जैसे ही हम वजन डालेंगे वो जो स्प्रिंग है वो स्ट्रेट होने की कोशिश करेगा, जिसके कारण उसकी रीडिंग जो है जिस ग्रेजुएटेड स्केल पे आ जाएगी। तो देखिए force is set to 1 newton, if ये प्रोड्यूस करता है acceleration 1 metre per second square 1 K G mass की बॉडी में।
इसी में देखिए force has both magnitude and direction. तो मीन्स जो force है उसमें दोनों चीज़ें हैं, मैग्नीट्यूड मीन्स उसमें वजन भी है उसमें और उसमें डायरेक्शन भी है, दोनों रिक्वायर्ड हैं। तो it is now easy to understand that we need to know both the magnitude of force, भी कितना force लगाना है, कम लगाना है, ज़्यादा लगाना है मैग्नीट्यूड, और उसकी डायरेक्शन भी किस किधर लगाना है, किस लिए, टू कंप्लीटली स्पेसिफाई इट, इसको पूरी तरह बताने के लिए force का हमें बताना पड़े force लग रहा है तो कितना लग रहा है, उसकी मैग्नीट्यूड होगी, किस डायरेक्शन में लग रहा है, ये दोनों चीज़ बतानी बहुत ज़रूरी है। When we change either the direction और मैग्नीट्यूड और बोथ अप्लाइड force, इसका इफेक्ट जो है चेंज हो जाए। मान लीजिए force की जो मैग्नीट्यूड है वो है उसका कितना हम पुश या पुल लगा रहे हैं, अगर मैग्नीट्यूड बदलेंगे या उसकी डायरेक्शन बदलेंगे तो उससे क्या है बॉडी की जो ऊपर जो इफेक्ट था उसका वो चेंज होगा। तो मान लीजिए हम कार को पुश कर रहे हैं, अगर हम कम force लगाएंगे तो वो मूव नहीं मूव करेगी, ज़्यादा लगाएंगे तो मूव करेगी। सिमिलरली अगर हम उल्टी डायरेक्शन में से दो आदमी कार को force लगा रहे हैं, इक्वल लगा रहे हैं तो कार नहीं मूव करेगी, एक ही साइड से लगा रहे हैं दोनों के दोनों तो वो मूव करेगी। इस तरह से जो force की मैग्नीट्यूड है डायरेक्शन वो मैटर करती है। इसमें देखिए force need not always act in direction of motion, तो ज़रूरी नहीं कि force उसी डायरेक्शन में लगे जिस डायरेक्शन में मोशन है। Depending on the situation, situation के हिसाब से force किसी एंगल पे भी लग सकता है डायरेक्शन ऑफ मोशन के, एक force परपेंडिकुलर भी लग सकता है डायरेक्शन ऑफ मोशन के, और ये does not cause any change in speed but can still cause a change in direction. तो जब भी force किसी बॉडी की स्पीड के 90 पे लगता है या एंगल पे लगता है तो क्या करता है उसका वो चेंज करेगा डायरेक्शन को। नेक्स्ट देखिए इसी according balance force and unbalance force. तो फ्रॉम our experience हमने क्या देखा, we know that the sometimes more than one force can act on a body. तो कई बार क्या होता है कि बॉडी पे एक से ज़्यादा force लग रहे हैं, तो effect of all these force in the body would be due to the net force acting on this. मान लीजिए जो बॉडी है इस पर कई force लग रहे हैं, कहीं से भी लग, लग सकते हैं, तो जो नेट रिजल्ट क्या होगा कि नेट रिजल्ट क्या है, नेट force क्या है बॉडी पे लगना, उसका मैटर करता है। टू अंडरस्टैंड दिस आइए कुछ एक्टिविटी करते हैं। तो एक्टिविटीज़ में क्या है, देखिए जी बॉक्स है, इस बॉक्स को दो बच्चे पुश कर रहे हैं, तो दोनों पुश कर रहे हैं एक साइड में, तो ये बॉक्स क्या है, नेट रिजल्ट क्या होगा, इधर force बढ़ गया तो ये इस डायरेक्शन में मूव कर जाएगा। इस केस में क्या है, दोनों बच्चे मान लीजिए ऑपोजिट डायरेक्शन में force लगा रहे हैं, तो नेट रिजल्ट क्या है, जो force है वो बैलेंस हो जाता है। अगर वो इक्वल जोर लगा रहे हैं, इक्वल force लगा रहे हैं, तो ये force does not move, move नहीं करेगा। तो इस तरह force बैलेंस force है और अनबैलेंस्ड force है। तो देखिए इसी चीज़ को बता रहे हैं, अनबैलेंस force क्या है कि टोटल force जो था वो एक ही डायरेक्शन में, इधर force कम है इधर ज़्यादा है, तो ये इधर डायरेक्शन में मूव करनी शुरू हो जाएगी। तो एफ वन और एफ टू क्या है, दोनों मिलके क्या है, कंबाइंड force बन गया, नेट force बन गया। तो unbalance force acting in the same direction combine by addition. तो मीन्स क्या है, एक बॉडी है, मान लीजिए बॉडी है, इसके ऊपर जो दो force लग रहे हैं, जैसे ये लग रहा है इसी डायरेक्शन में ये लग रहा है, तो दोनों ये या तीन लग रहे हैं, तो ये वन टू थ्री जो है सबके सब प्लस हो जाएंगे। तो नेट जो force क्या होगा, वन टू थ्री का सम होगा। और अनबैलेंस force क्या है, जो एक्ट कर रहे हैं म्यूचुअली ऑपोजिट। तो देखिए एक force यहाँ लग रहा है, एक यहाँ लग रहा है, तो नेट रिजल्ट क्या होगा, एफ टू में से एफ वन जो हाईएस्ट है उसमें से लोएस्ट को माइनस कर देंगे, तो नेट रिजल्ट क्या है, अगर मान लीजिए एफ टू ज़्यादा है तो एफ टू ज़्यादा है तो एफ टू में से एफ वन को माइनस करेंगे तो नेट रिजल्ट क्या होगा, मान लीजिए जहाँ पे एक के जी force लग रहा है, यहाँ से दो के जी लग रहा है, तो एक के जी इधर की तरफ मूव करेगा, सॉरी इधर की तरफ मूव करेगा, तो इसको कहते हैं अनबैलेंस force. तो देखिए जिस तरह ये अपना एक गेम होती है टग ऑफ वार, इसमें क्या है, weaker team always get push pulled, weaker team always pull की जाती है बाय द स्ट्रॉन्गर टीम। वही बात है, इसमें बैलेंस अनबैलेंस की बात है, अगर दोनों टीम्स बराबर इक्वल force लगा रही हैं तो वो वहीं पे रुकी रहेंगे, लेकिन जैसे एक टीम ने ज़्यादा force लगा दिया तो दूसरा बॉडी का force कम होगा, तो अनबैलेंस होने के कारण वो उधर ही तरफ पुल हो जाएगी। तो देखिए ये एक है फिगर है जो ब्लॉक शो कर रही है वुड का, लाइंग ऑन ए टेबल पे पड़ा है जो, इसको दो स्प्रिंग से टाइट किया गया है। देखिए if we pull the block from both sides, हम बोथ साइड से इसको खींचेंगे, पुल करेंगे और सेम force लगाएंगे तो ब्लॉक क्या है, स्टेशनरी रहेगा, वो मूव नहीं करेगा। लेकिन अगर हम ऑपोजिट एंड इक्वल फोर्सेस लगाएंगे तब वो मूव नहीं करेगा, क्योंकि नेट रिजल्ट क्या था उनका, जीरो हो गया है। Similarly in game of tug and war when both teams pull the rope with equal force के साथ उसको ऑपोजिट force के साथ उसको करेंगी तो वो क्या है, स्टेशनरी रहेंगे। तो नेट रिजल्ट क्या था उनका, जीरो हो गया। तो इसको कहते हैं बैलेंस force, force बैलेंस हो गए। लेकिन नेक्स्ट केस में अगर हम स्क्वीज करें रबड़ बॉल को पालम्स के साथ अप्लाई करके सेम force ऑपोजिट साइड में, तो देखिए उसमें क्या होगा, अब वो इक्वल है ऑपोजिट है, क्योंकि पालम्स में हथेलियों में बॉल को दबा रहे हैं तो इक्वल force लग रहा है, ऑपोजिट लग रहा है, तो उसका रिजल्ट क्या होगा, वो रिजल्ट जीरो होगा, वो बॉडी मूव नहीं करेगी, लेकिन उसकी जो शेप है वो चेंज कर सकती है, चेंज हो सकती है। तो इससे हमने क्या कंक्लूड निकला कि equal and opposite force do not change the state of the rest और मोशन इन बॉडी। कि एक बॉडी पे अगर इक्वल और अपोजिट force लग रहे हैं, मान लीजिए बॉडी है, एक इधर से भी तो नहीं लग रहा है, इधर से भी तो लग रहा है, तो वो बॉडी की स्टेट को नहीं चेंज करेंगे, लेकिन उसकी शेप चेंज हो सकती है। सेकंड है अनइक्वल फोर्सेस लग रहे हैं, मान लीजिए एक ही तरफ से force लग रहा है, दो या तीन एक तरफ एक डायरेक्शन में लग रहे हैं, तो उससे क्या होगा, उसकी जो स्टेट है वो रेस्ट से मोशन में हो सकती है या उसका साइज भी चेंज हो सकता है। तो इस तरह से ये हमने पढ़ा कि बैलेंस force और अनबैलेंस force क्या होता है। तो देखिए डू यू नो में है सर इसाक न्यूटन ने क्या था कि ग्रेट फिजिसिस्ट थे और मैथमेटिशियंस थे, मैथ के भी थे। तो न्यूटन ने रोट की थी टू डिफरेंट, दो important books, principle and optics. तो द फर्स्ट बुक जो डिस्क्राइब करती है theory of the universal gravitation के बारे में बताती है कि यूनिवर्स में ग्रेविटी कैसे लगती है, और सेकंड बुक के अंदर करती है कि लाइट एंड कलर के बारे में बताती है, ऑप्टिकल रिसर्च के बारे में बताती है न्यूटन के आइडियाज़ को। तो न्यूटन ने क्या किया, एक्सप्रेस किया रिलेशंस को between the force acting on a body and motion के ऊपर। तो उसको कहते हैं, इन इन लॉज को कहते हैं उसके लॉज ऑफ मोशन। तो न्यूटन का जो थर्ड लॉ था वो टेक्निकली एप्लीकेबल था इन रॉकेट प्रपल्शन में, रॉकेट की किस बेस पे काम करते हैं, और बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है अपने स्पेस में। वो था रूल का action and reaction equal and opposite nature. तो जिसके कारण जो रॉकेट है वो नीचे की तरफ पुश करता है तो ऊपर की तरफ वो फॉरवर्ड मूव हो जाता है, तो इसके कारण रॉकेट आगे की तरफ मूव करता है। तो नेक्स्ट देखिए टाइप ऑफ force. Force कितने तरह के हो सकते हैं? देखिए force दो तरह के हैं, कॉन्टैक्ट में लग रहे हैं दो बॉडीज के साथ तो कॉन्टैक्ट force है, नॉन कॉन्टैक्ट से लग रहे हैं तो नॉन कॉन्टैक्ट है। तो बात करें कॉन्टैक्ट force की, तो कॉन्टैक्ट force में क्या है देखिए, which result when the two intersecting body interacting bodies are in direct contact with each other, तो उसको कहते हैं कॉन्टैक्ट। जैसे कि मसल्स, मस्कुलर force है, फ्रिक्शनल force है, एयर रेजिस्टेंस force है, ये एग्जांपल्स हैं कॉन्टैक्ट force की। तो बात करते हैं पहले मस्कुलर force की। In our daily life we push और पुल और लिफ्ट मैनी थिंग्स, कई चीज़ों को पुल पुश करते हैं और जहाँ उठाते हैं। तो द एफर्ट जो है वो caused by the action of muscles जो है हमारी बॉडी में है, हमारी बॉडी बॉडी के मसल्स के कारण हम किसी चीज़ को पुल करते हैं, पुश करते हैं या लिफ्ट करते हैं। तो animals like bullocks, horses, camels जो हैं have been use for pulling carts, carts वगैरह को खींचने के लिए यूज़ करते हैं इनको। तो in Arctic regions reindeers are made to pull the sledges, in sledges को खींचने के लिए इनको यूज़ कर दिया जाता है डियर्स को, जो कि पैसेंजर व्हीकल्स के तौर में यूज़ होते हैं। तो in these cases muscle musculars of the animals जो हैं वो अप्लाई करते हैं force, और इस force को कहते हैं मस्कुलर force. तो all animals including human beings जो force लगाते हैं मस्कुलर इन एक्टिविटीज को कहते हैं मस्कुलर force. नेक्स्ट है frictional force. We know that the ball rolling along the ground, एक बॉल जो रोल कर रही है ग्राउंड पे ग्रेजुअली स्लो डाउन हो जाती है, रुक जाती है और रेस्ट पे आ जाती है। और in order to move a bicycle, अगर बाईसाइकिल को स्ट्रेट रोड पे चलाना है तो we have to keep pedalling, हमें पैडल लगाने पड़ेंगे साथ साथ। जैसे हम रोक देंगे वो रुक जाएगा। तो this is because of the frictional force. ये किसके कारण हो रहा है? फ्रिक्शनल force के कारण जो एक्ट कर रहा है between two surfaces in contact. तो मैग्नीट्यूड ऑफ फ्रिक्शनल force क्या है, किस पे डिपेंड करती है? Nature of the two surface भी, जो सरफेस जो अपने एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में उनका नेचर क्या है, वो रफ है या स्मूथ है। तो direction of the frictional force जो है ऑलवेज ऑपोजिट होती है to the direction of the motion. तो जिस तरफ मोशन हो रहा है उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में हमेशा ही फ्रिक्शनल force लगता है। We will learn more about this detail of this force in the next chapter. तो नेक्स्ट चैप्टर जो फ्रिक्शन पे है उसमें हम डिटेल में इसमें बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए आगे है do you know. Do you know में क्या है देखिए, एक पॉपुलर स्टोरी है वन डे की कि Newton was sitting under the tree, apple tree के नीचे न्यूटन बैठा था, एक एप्पल फॉल हुआ उसके हेड पे और उससे क्या हुआ, उसके आइडिया, आइडिया मन में आया किसका, force ऑफ ग्रेविटेशन का। As in all cases legends the story is almost certainly not true, ये लेकिन स्टोरी ट्रू नहीं है डिटेल में, but the story contains elements of what actually happened. लेकिन स्टोरी में ये बात है कि एक्चुअली हुआ क्या था। Probably the more correct version जो थी इसकी स्टोरी की वो थी न्यूटन्स की, कि उसने ऑब्जर्व किया कि apple falls from a tree and begin to think along the following, कि जैसे ही एप्पल गिरा उसने क्या सोचा कि फॉलिंग पे, uh, एप्पल इज गेटिंग एक्सेलरेटेड, कि उसकी स्पीड बढ़ी, देयर मस्ट बी force, कोई force है जो एक्ट कर रहा है उसके ऊपर। If the force can reach to the top of the highest level of the tree, अगर वो force टॉप के, टॉप के सेब के लग रहा है ट्री के ऊपर, uh, it not reach even further, आगे भी लग रहा है, जहाँ सभी सेब पे लग रहा है। By such reasoning Newton came to conclusion, Newton किस सिट्टे पे आया, किस रिजल्ट पे आया, that any two objects in the universe, कोई भी ऑब्जेक्ट यूनिवर्स में एग्जर्ट करते हैं gravitational attraction on each other, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं ग्रेविटेशन के कारण। This force is directly proportional to product of their masses, ये जो अट्रैक्शन है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, बिल्कुल सीधी किसके अकॉर्डिंग है, उनकी प्रोडक्ट के ऊपर मासेस के, and inversely proportional to square root of their distance, और उनकी डिस्टेंस के स्क्वायर रूट के ऑपोजिट है, जितनी डिस्टेंस ज़्यादा होगी उतना कम, जितना डिस्टेंस कम होगी उतना ज़्यादा, इट मीन्स इनवर्सली। तो weight of an object is measure of gravitational force exerted by the on the that body by the earth. तो देखिए जो उसका वजन है वो इस चीज़ का, uh, मियर है कि उस पर कितना force लग रहा है, अर्थ द्वारा लगा, लगा रही है। ये था न्यूटन का डू यू नो। नेक्स्ट देखिए नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस की बात करें, action at a distance force, force लग रहा है एक डिस्टेंस से लग रहा है। तो देखिए we call these forces non contact because इनका जो इफेक्ट है even when the bodies are not in contact with physical contact. देखिए जब दो बॉडीज फिजिकल कॉन्टैक्ट में नहीं है तब इनका इफेक्ट लग रहा है, इसलिए इनको नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस कहते हैं। तो देखिए we are able to exert pull push despite their separation, दो बॉडीज अलग अलग हैं लेकिन उन पर पुल पुश लग रही है। तो इसकी एग्जांपल्स क्या है नॉन कॉन्टैक्ट force की, ग्रेविटेशनल force, मैग्नेटिक force और इलेक्ट्रिक force. तो ग्रेविटेशनल force की बात करें, we know that when we throw a ball upward, जैसे हम किसी बॉल को ऊपर गिरते हैं, ऊपर की तरफ थ्रो करते हैं, द बॉल गोज अप, बॉल ऊपर चली जाती है, but then falls down again, लेकिन फिर बाद में नीचे आ जाती है। इसी तरह राइप फ्रूट्स, पके हुए जो फल होते हैं जो कि ट्री पे ग्रो करते हैं, वो भी फॉल कर जाते हैं ग्राउंड पे अपने आप। जिस ये किसके कारण होता है, due to the gravitational force, gravity की force के कारण। नेक्स्ट है इसमें magnetic force. We have already learn in the class six, हमने सिक्स क्लास में पढ़ा था कि मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है जो, अ, लोडस्टोन की was known to the mine mankind के लिए बहुत ज़्यादा नोन है और इजली और सिंस क्वाइट अर्ली टाइम्स पुराने समय से है। Magnets have well known properties. Magnets में क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं? अट्रैक्ट करने की ऑब्जेक्ट्स जो कि आयरन के बने हुए हैं। तो लाइक पोल्स होते हैं जो टू मैग्नेट्स के, वो रिपेल करते हैं, एक दूसरे को परे करते हैं, और अनलाइक जो पोल्स होते हैं जैसे नॉर्थ और साउथ, वो अट्रैक्ट करते हैं। तो एक मैग्नेट क्या है, force लगा सकता है अनदर मैग्नेट के ऊपर विदाउट, जब कि वो कॉन्टैक्ट में नहीं है। तो the force ऐसा जो लग रहा है उसको कहते हैं मैग्नेटिक force. तो देखिए इसमें दोनों पोल सेम है तो ये क्या है, रिपेल करेंगे, इसमें दोनों फोर्सेज ऑपोजिट हैं तो ये इसको अट्रैक्ट करेंगे। तो यहाँ पे पुश हो रहा है, यहाँ पे पुल हो रहा है। तो देखिए डू यू नो है, a single isolated force does not exist by itself. जो सिंगल force है अकेला जो आइसोलेट है परे है वो अकेला नहीं एग्जिस्ट कर सकता। Force are always pushes और पुल्स बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स। ये दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में पुल और पुश हैं, so they always occur in pair, वो हमेशा पेयर्स में होते हैं। When the two objects interact, जैसे दो ऑब्जेक्ट्स इंटरेक्ट कर रहे हैं, द force जो है उनके ऊपर लग रहा है वन ऑब्जेक्ट के ऊपर, on the other is equal and opposite to the force exerted by the second object on it. तो कहने का मतलब क्या है, जैसे दो ऑब्जेक्ट्स हैं, अब ये दो चुंबक सी ये थे, एंड ये नॉर्थ है, ये भी नॉर्थ है, तो ये भी इसके ऊपर force लगा रही है, ये भी force लगा रही है, ये पुल कर रही है, जो ये पुश कर रही है, तो इस तरह से जो है वो force ऑपोजिट है और इक्वल इन मैग्नीट्यूड है। तो नेक्स्ट देखिए इलेक्ट्रिक force. तो we have already learn in class seventh, अभी जो दो टू चार्ज बॉडीज होंगी वो भी एक force लगाएंगी एक दूसरे के ऊपर। When the glass rod is rubbed with silk cloth, जैसे कि ग्लास रॉड को हम सिल्क के कपड़े के साथ रबर करते हैं तो ये जो इसका रॉड है वो पॉजिटिव चार्ज बन जाती है। सिमिलरली एबोनाइट जो रॉड थी उसको रब करते हैं वूल के साथ तो रॉड जो है वो नेगेटिव चार्ज बन जाती है। अब bring this charge ebonite rod near the suspended glass rod. Glass rod में पॉजिटिव था और एबोनाइट रॉड में नेगेटिव था, दोनों को क्लोज लेके आके आएंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ पे एबोनाइट रॉड को हमने थ्रेड से हैंग कर रखा है, तो जैसे ही हम एबोनाइट रॉड के नज़दीक एबोनाइट लेके आए जो कि नेगेटिव नेगेटिव थी तो उन्होंने रिपेल किया क्योंकि सेम चार्जेस रिपेल करते हैं, और जैसे ही ग्लास रॉड के पास लेके आए तो उसने उसको अट्रैक्ट कर लिया, तो कि जो प्लस नेगेटिव पॉजिटिव हो गए जो दोनों अट्रैक्ट करते हैं चुंबक की तरह, तो इसको कहते हैं इलेक्ट्रिक force बिटवीन देम। तो देखिए बात करते हैं एक्सपेंशन हो रही है हमारे लंग्स की, हम इनहेल कर रहे हैं एक्सहेल कर रहे हैं ब्रीथिंग के टाइम पे, तो ये नेचर ऑफ force क्या है, ये हमारा कॉन्टैक्ट force है क्योंकि मस्कुलर force लग रहा है तो इसमें मस्कुलर force है, कॉन्टैक्ट टाइप है। इसी तरह टू प्लास्टिक रिफिल्स हैं rubber, rubbed with polythene and kept near each other. दो प्लास्टिक के रिफिल्स को हमने रब करके पॉलीथीन के साथ एक दूसरे के आसपास रख दिया। देखिए नॉन कॉन्टैक्ट force लग रहा है, किसके कारण लग रहा है ये, तो ये एक उनकी, अ, इलेक्ट्रिकल force के कारण लग रहा है। कीप्ट नियर ईच अदर, इसमें देखिए काइंड ऑफ force क्या है प्रेजेंट, जो मस्कुलर नहीं है यहाँ पे फ्रिक्शनल है। तो इसी तरह कुछ एग्जांपल्स हैं जी।
तो देखिए बात करते हैं प्रेशर की। We are now familiar with the effect of force. हमें देखिए इसका बात का पता लग गया कि force के क्या इफेक्ट हो सकते हैं डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स के ऊपर। तो careful observation and analysis reveal that, अच्छी तरह से केयरफुली हमने ऑब्जर्व किया है, एनालिसिस की है, इससे क्या रिवील हुआ है, क्या पता लगा है कि effect of the force also depend on the surface area, कि जो force का इफेक्ट है वो उसके सरफेस, जिस सरफेस के ऊपर लग रहा है उसके एरिया के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो it is common experience that it is difficult to carry a school bag. देखिए कॉमन सा एक्सपीरियंस है हमारा, आम सी बात है, सबको पता है कि डिफिकल्ट हो जाता है स्कूल बैग को कैरी करना when it is tied to a narrow thin string. मान लीजिए स्कूल का जो बैग है उसके ऊपर जो तनिया है हमारी वो बहुत थिन है, पतली है, तो इसको स्कूल ले जाना, इसको कैरी करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इट बिकम्स ईजियर, और ईजी हो जाता है इसी को ही, इसी सेम स्कूल बैग को ले जाना अगर उसकी जो स्ट्रैप्स हैं वो ब्रॉड हो जाए, चौड़ी हो जाए, जो जिससे हम, जिसको हम शोल्डर्स में डालते हैं। तो दिस इम्प्लाइज दैट, इससे क्या पता लगता है, if the same force, weight वही था ऑब्जेक्ट का, act over the small area, small area पे एक्ट करता है तो इसका इफेक्ट जो है मोर होता है। जब हमने स्कूल बैग को उठाया, जब उसकी स्ट्रैप्स थिन थी तो हमें ज़्यादा force लगा, और उल्टा जब हमने उसको, अ, स्ट्रैप्स को ब्रॉड कर दिया, मोटा कर दिया, तो देखिए हमें force कम लगा। तो ओवरऑल इफेक्ट क्या है force का, कि उसकी मैग्नीट्यूड क्या है और कितने एरिया पे वो लग रहा है। तो देखिए we therefore need to define a physical quantity, इसलिए हमें एक फिजिकल क्वांटिटी बतानी पड़ेगी दैट जो कि बोथ फैक्टर्स को अकाउंट में ले ले, मीन दोनों फैक्टर्स को, मैग्नीट्यूड और एरिया को भी काउंट कर ले। तो देखिए इसके लिए क्या किया, जो फिजिक्स वाले थे have now defined such a quantity, ऐसी क्वांटिटी का नाम दे दिया प्रेशर, जिसमें मैग्नीट्यूड भी है और एरिया के अकॉर्डिंग भी बात कर रहे हैं कितने एरिया पे लग रहा है। तो देखिए इसके according pressure which is measure of effect of force and given area. तो हम इसको कहते हैं when we apply force in directional, uh, direct perpendicular to a surface area, इसको हम क्या कहते हैं, थ्रस्ट। जब हम किसी परपेंडिकुलर एरिया पे force लगा रहे हैं तो उसको कहते हैं थ्रस्ट। तो thrust acting on a unit surface area is called pressure. तो देखिए जो force लग रहा था किसी बॉडी के ऊपर परपेंडिकुलर, इस, इसको थ्रस्ट कहते हैं, और इसको जब इसी एरिया पे लगाते हैं तो कहते हैं हम प्रेशर। तो यहाँ से क्वांटिटी आई प्रेशर। तो देखिए in case of solids force can be applied in any direction, किसी डायरेक्शन में उसको अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन case of liquid and gases जो कि रेस्ट पे हैं, force जो है हम 90 डिग्री पे लगा-, लगाया जाता है लिक्विड के सरफेस के ऊपर। तो this is because the fluids at rest can not sustain a tangential force, we therefore usually speak in terms of the pressure in this case. तो इसलिए हम इस केस में लिक्विड्स और गैसेस केस में प्रेशर की बात करते हैं।
तो it follows that the pressure due to given force would vary according to the area over which force is acting. तो देखिए जो प्रेशर है वो अलग अलग होगा, किस चीज़ पर डिपेंड करते हुए भी कितने एरिया के ऊपर वो लग रहा है, क्योंकि ये force क्या, प्रेशर क्या था हमारा, थ्रस्ट अपॉन एरिया। तो जितना एरिया ज़्यादा उतना उसका प्रेशर कम, जितना एरिया कम उतना ही प्रेशर ज़्यादा। तो ये इंक्रीज डिक्रीज होता रहता है without change in force, force में बिना चेंज किए, जैसे कि बैग था, स्कूल बैग था, वही वेट है, लेकिन एरिया कम कर दिया तो प्रेशर बढ़ गया, एरिया बढ़ा दिया तो प्रेशर कम हो गया। तो देखिए pressure always act normal to the surface and always compressive nature में है, क्योंकि प्रेशर जो है चीज़ को कंप्रेस करता है, तो इसलिए कंप्रेसिव नेचर में है। We therefore need only its magnitude for its complete direction, direction description sorry, इसकी पूरी डिटेल जानने के लिए हमें इसकी मैग्नीट्यूड का पता होना जरूरी है। देखिए एक्टिविटी है इसमें, देखिए बड़ी सुंदर एक्टिविटी है इसमें। इसमें हमें यही बताया गया कि इसका प्रेशर का फ़र्क क्या है। देखिए ये बुक है, ये बुक का वेट वही है, इधर भी वही बुक है, इधर भी वही बुक है वेट में। ये क्या है, एक अपना ये तो देखिए मोल्डिंग क्ले है, ये ये मोल्डिंग क्ले है, ये मोल्डिंग क्ले। तो देखिए क्या हुआ, जैसे इस ब्लॉक को इस पोजीशन में रखा, एरिया बढ़ गया, force उतनी था तो कम प्रेशर पड़ा। लेकिन जैसे इसको इस, इस पोजीशन में रखा ब्लॉक को, तो ये बुक का वही force जो था उसने ज़्यादा प्रेशर डाला। इसको फिर इसको इस, इस पोजीशन में रखने से इसको ब्लॉक को वही बुक जो सेम वेट की थी उसने क्या किया, इसको ज़्यादा प्रेशर डाल दिया। तो मीन्स क्या है, इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि वो एरिया के ऊपर डिपेंड करता है कि force कितना लग रहा है। इस एक्टिविटी में यही शो किया गया है। तो देखिए बात करते हैं एप्लीकेशंस की। Decrease in pressure of a given force कैसे होता है, इंक्रीज करके उसका एरिया और विच द force एक्ट कर रहा है। तो इसकी काफ़ी एप्लीकेशन हैं, यूजेज हैं, जैसे बसेस ट्रक्स क्या हैं, उनके डबल व्हील्स होते हैं रियर वाले, क्योंकि उनके डबल व्हील्स करने से उनका एरिया बढ़ गया, जिसके ऊपर, जिसके कारण जो लोड पड़ रहा था वो कम प्रेशर डालेंगे उसके ऊपर। इसी तरह हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, डैम्स हैं, उनका बेस जो होता है चौड़ा होता है, ऊपर की तरफ जाते होते वो नैरो होते हैं, जिससे क्या होता है जो नीचे का एरिया बढ़ गया, जिसके कारण जो प्रेशर था वो उनके ऊपर कम हो गया। इसी तरह टैंक्स हैं, बुलडोजर्स हैं, उनमें फिट किए होते हैं कैटरपिलर ट्रैक्स व्हील्स की जगह, तो उससे क्या होता है वो उनका जो एरिया बढ़ा देते हैं, जिसके कारण वो प्रेशर था उनका कम हो जाता है, वो ज़मीन में दबते नहीं हैं। तो इसी तरह रेलवे ट्रैक्स होती हैं, वो लार्ज वुडन फ्रेम्स के ऊपर लगाई जाती हैं, आयरन स्लीपर्स के ऊपर, ताकि एरिया बढ़ाने से नीचे लेगा तो जो ट्रेन का वजन है वो नीचे कम जोर पाएगा, उसका प्रेशर कम हो जाएगा। तो देयर आर मैनी सिचुएशंस जहाँ पे हम अब प्रेशर ज़्यादा चाहते हैं, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, जो एरिया है उसको डिक्रीज़ कर देंगे। जैसे कि हमने कट करना है किसी चीज़ को नाइफ़ के साथ, तो हम देखिए अगर एक ब्लंट नाइफ़ लें जिसका एरिया बड़ा हुआ है तो वो कम काम करेगा, उसकी जगह अगर शार्प नाइफ लेंगे तो वो जल्दी से उसको कट कर देगा क्योंकि एरिया कम हो गया। इसी तरह नेल्स, पिन, स्पाइक्स जो हैं वो पॉइंटेड एंड्स होते हैं उनके, ताकि वो इजीली ड्राइव इनटू हो जाएं सरफेस के बीच में मिनिमम एफर्ट से, क्योंकि उनका जो एरिया कम हो गया, अब प्रेशर जितना है ज़्यादा है, तो एरिया कम होने से वो इजीली उसमें एंटर कर जाते हैं। तो इसमें है नेक्स्ट लिक्विड प्रेशर जो लिक्विड्स में लगता है। तो it is easy to observe that a liquid exerts pressure, एक लिक्विड भी प्रेशर एग्जर्ट करता है इसके वेट के कारण on the bottom of the container, जिस बॉट जिस कंटेनर में वो रखा गया है। देखिए इसमें देखिए ये कंटेनर है जिस तरह, अब लिक्विड का वेट जहाँ ज़्यादा है क्योंकि सारा का सारा वजन इधर पड़ रहा है, जैसे जैसे हम डेप्थ में जाएंगे ये प्रेशर बढ़ता जाएगा। तो pressure exerted by stationary liquid जो है at any point inside the liquid is called hydrostatic pressure, liquid pressure कहते हैं इसको। यहाँ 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 सब जगह ये प्रेशर लग रहा है, इसको कहते हैं हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। देखिए इसमें एक एक्टिविटी है जिसमें दिखाया गया है, देखिए ये एक ट्यूब है, इसमें वाटर है, कलर्ड वाटर है। देखिए इसमें क्या किया हमने, इक्वल डिस्टेंस पे चार जो है होल कर दिए, तो उससे क्या हुआ, जहाँ नीचे जैसे डेप्थ की तरफ जाते हैं तो पूरा का पूरा लिक्विड इसमें वेट वजन डाल रहा है, तो जहाँ प्रेशर बढ़ गया तो देखिए इसलिए ये जो साइड में जो स्ट्रीम है ज़्यादा दूर जा रही है, इस ऊपर वाली स्ट्रीम पे प्रेशर कम है क्योंकि ये टॉप की तरफ जा रही है तो ये कम है, और इस यहाँ और प्रेशर कम हो गया, यहाँ और प्रेशर कम हो गया। तो ये शो कर रही है कि जो लिक्विड्स का प्रेशर है वो बॉटम की तरफ ज़्यादा होता है क्योंकि सारा का सारा वेट जो है बॉटम की तरफ लग रहा है। तो pressure exerted by given liquid जो है इंक्रीज होता है उसकी डेप्थ के साथ, इसका मतलब। तो यही रीज़न है कि जो सबमरीन्स होती हैं उनको थिक, वेरी थिक जो है हैवी मेटल से बनाया जाता है, क्योंकि जो सबमरीन जो नीचे समुद्र में जाएंगी तो क्या है, नीचे क्या है प्रेशर बढ़ जाएगा, अगर उनका जो मटेरियल है वो थिक और हैवी नहीं हो तो वो कोलैप्स हो जाएंगी, टूट जाएंगी, क्योंकि उनको विदस्टैंड होना होता है वाटर का प्रेशर जैसे ही वो डीप डाउन जाती हैं नियर द ओशन फ्लोर्स। तो नेक्स्ट इसमें एक्टिविटी देखिए कि प्रेशर जो है नंबर ऑफ होल्स कर दिए गए हैं सेम लेवल पे टिन के एक कैन में शार्प नेल से। अब रिपीट कर दिया स्टेप्स को जो भी ऊपर किए थे, तो टैप्स को क्या है रिमूव कर दिया दोनों ये होल्स को। तो देखिए क्या हुआ कि हमने मार्क कर दिए पॉइंट्स भी कहाँ पे उसकी स्ट्रीम जा रही है। देखिए जो ये इधर से भी इधर से भी सेम डिस्टेंस पे ही वो स्ट्रीम जा रही है, तो इट मीन्स ये सेम हो जो साइड पे होल है सेम ही वहाँ पे प्रेशर है। इट मीन्स जो लिक्विड्स एग्जर्ट करते हैं प्रेशर वो सेम पॉइंट पे सभी डायरेक्शंस में एक सा ही प्रेशर एक्ट करता है उनमें। तो मीन्स इसका मतलब क्या हुआ कि इस लेवल पे जो ये लेवल है इस लेवल पे कितने भी होल कर दें तो सबका जो प्रेशर है वो सेम होगा। इट मीन्स लिक्विड्स जो हैं सब जगह एक ही पॉइंट पे एक सा ही प्रेशर लगाते हैं सभी डायरेक्शंस में।
तो देखिए डू you know है pressure applied at any point in the liquid is transmitted equally in all direction. जो बात हम कह रहे थे कि सभी डायरेक्शन में इक्वल ही वो प्रेशर को लगाता है। हाइड्रोलिक जैक जो होता है कार को लिफ्ट करने के लिए वॉशिंग स्टेशन पे, एंड हाइड्रोलिक जो ब्रेक्स होते हैं, जो ब्रेक लगाते हैं, वो इसी प्रिंसिपल पे काम करते हैं कि उनमें क्या है, जो प्रेशर है वो सभी डायरेक्शन में इक्वल लगता है, इसलिए वो पाइपों में से जाकर आगे जहाँ पे लगाना है वहाँ प्रेशर लग जाता है। तो बात आती है आगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ लिक्विड प्रेशर की, इसमें क्या प्रॉपर्टीज़ हैं। तो देखिए जो लिक्विड प्रेशर है the bottom of the container जो है does not depend upon the area of the bottom. तो मान लीजिए किसी चीज़ का एरिया देखिए इस तरह छोटा है, तो इट मीन ये नहीं कि यहाँ प्रेशर कम हो जाएगा, प्रेशर डेप्थ में हमेशा ज़्यादा होगा क्योंकि सारा का सारा लिक्विड इसके ऊपर प्रेशर एक्सर्ट कर रहा है। तो liquid pressure at any point inside the liquid किस पे डिपेंड करता है, लिक्विड जो है किसी बॉडी के अंदर डाला हुआ लिक्विड, तो उसकी डेंसिटी की भारीपन कितना उसका और कितनी उसकी हाइट है कॉलम में, इस पे डिपेंड करता है। जितनी कॉलम में हाइट है उतना ही ज़्यादा वो प्रेशर नीचे एक्सर्ट करेगी, क्योंकि सारा का सारा वाटर एक दूसरे के ऊपर आ गया है, और जितना उसमें डेंसिटी ज़्यादा होगी भारीपन, उतना ही ज़्यादा वो प्रेशर एक्सर्ट करेगा। ये है इसकी प्रॉपर्टीज़। नेक्स्ट है लिक्विड्स एक्सर्ट करते हैं pressure on all walls of the container. पूरी पूरी वॉल के ऊपर ये बराबर हर पॉइंट पे बराबर प्रेशर लगा रहे हैं। An external pressure applied on the liquid, जो कि क्लोज कंटेनर में जैसे कि सिरिंज होती है, हम इसको प्लंजर से दबाते हैं तो उससे क्या होता है, यूनिफॉर्मली सब जगह इसका प्रेशर लगे जब ये क्लोज हो गई। जब क्लोज कर देंगे, जैसे कुकर है, कुकर में सब्जी बनती है तो बंद कर देते हैं, तो कुकर में क्या है प्रेशर सब जगह इक्वल लगता है क्योंकि ये क्लोज कंटेनर हो गया। आगे बात करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर की। तो वी नो दैट हमें पता है कि एयर जो हमारे अराउंड है, it is the earth gravitational pull के कारण एयर जो हमारे आसपास है, क्योंकि ग्रेविटी इसको अपनी तरफ खींच रही है, तो जो एनवेल्प एयर का हमारे आसपास इसको कहते हैं हम atmosphere. It extends up to nearly 1000 kilometres above the surface of the earth. ये हमसे 1000 किलोमीटर ऊपर तक इसका जो एयर का जो एरिया है वो है। तो weight of this huge mass of air जो है हमारे ऊपर एक प्रेशर लगा रहा है at all points and at the same all objects on the earth. तो अर्थ पे जितनी भी बॉडीज़ हैं सबके ऊपर एयर का प्रेशर लग रहा है, क्योंकि सारी की सारी एयर जो है अर्थ की तरफ अट्रैक्ट हो रही है ड्यू टू ग्रेविटी। तो जो ये प्रेशर लगा रही है एयर, इसको कहते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर या एयर प्रेशर। तो देखिए we know that the pressure is thrust, pressure एक थ्रस्ट है जो यूनिट एरिया पे लग रहा है। तो इमेजिन कीजिए यूनिट एरिया अपनी अर्थ के ऊपर, ये यूनिट एरिया है। तो देखिए जो वेट होगा कॉलम का, एयर कॉलम का किसी सिलेंडर में हाइट में, वो क्या है उसके एरिया के ऊपर डिपेंड करेगा, तो जो कि बताएगा उस एरिया का प्रेशर। तो why is it the we do to not feel this large pressure on acting on us all time. देखिए लेकिन ये सभी सारा प्रेशर हमें सभी हर समय क्यों नहीं फील होता? We do not normally feel it because there is also pressure inside our bodies, क्योंकि देखिए हमारी बॉडीज़ के अंदर भी एक प्रेशर है जो उस प्रेशर को बैलेंस कर रहा है, जो अंदर से बाहर की तरफ आ रहा है। और जिस इंटरनल प्रेशर क्या है, कैंसिल कर जाता है आउटर प्रेशर जो कि एयर का लग रहा है, इसलिए हम क्रश होने से बच जाते हैं। तो मीन्स हमारी बॉडी के अंदर वाला प्रेशर हमारी बॉडी को बाहर की तरफ रखता है, लेकिन बाहरला प्रेशर हमें अंदर की तरफ प्रेस करता है। ये दोनों अंदरले और बाहरले प्रेशर इक्वल होकर हमारी बॉडी को सही पोजीशन में रखते हैं। तो देखिए डू यू नो है, you will be surprise to know that, आप ये जान के सरप्राइज हो जाओगे कि amount of weight you carry on your shoulders all the time, कि कितना आप वेट अपने शोल्डर्स पे रखते हो all the time, it is very large. ये कितना है, वन थाउजेंड के जी है। इट एक्चुअली द वेट है जो एयर का है अबव योर शोल्डर्स, ये, ये वो वजन है एयर का जो हमारे शोल्डर्स के ऊपर है। Taking the area, area of shoulder, जिसमें हमने एरिया का शोल्डर का area ten by ten centimetre लिया है और वेट जो एयर का लिया है हाइट के अकॉर्डिंग, अ, अ, वन थाउजेंड के जी लिया है। तो मीन हर समय हमारे बॉडी पे, हमारे शोल्डर्स पे वन थाउजेंड के जी जितना वजन पड़ रहा है, जो कि हमें फील नहीं हो रहा, क्योंकि हमें आदत पड़ गई है शुरू से ऐसे एनवायरनमेंट में रहने की। तो देखिए नेक्स्ट एक्टिविटी है इसमें, activity ten, pour some hot water, hot water को प्लास्टिक बोतल में डाल दो केयरफुली। अब इसकी लिड लगा दो, इसको शेक करो हाफ मिनट के लिए। अब इसमें पोर आउट कर दो वाटर को क्विकली, क्विकली पानी को निकाल दो और फिर दोबारा से उसकी लिड लगा दो बोतल की। तो हमने क्या किया, सबसे पहले बोतल में गर्म पानी डाला, उसकी लिड लगा दी, उसको हिलाया, शेक किया। उसके बाद हमने एकदम से पानी निकाल कर उसकी लिड लगा दी। तो उससे क्या होता है, जो बोतल की बॉल्स थी वो अब डिफॉर्म होगी, क्रश होगी इनवर्ड्स। तो देखिए एक्टिविटी में शो कर रखा है, पहले बोतल में हमने पानी डाला और कैप लगा के उसको घं-, आधा घंटा हिलाया। उसके बाद हमने क्या किया, पानी को निकाल दिया और बोतल को एकदम से बंद कर दिया। तो देखिए जो बोतल थी वो स्क्वीज हो गई। तो क्यों हुआ ऐसा, देखिए हॉट वाटर जो था उसने हीट अप कर दिया बोतल को, जिससे वो एक्सपेंड हो गई। और जैसे ही हम एयर, हमने बोतल में a good part of the air जो इनसाइड बोतल था वो आउट बाहर निकल गया। जैसे ही हमने लिड को एकदम से खोला और उससे कारण क्या हुआ, उसके अंदर हवा वो जो कम हो गई और हमने एकदम से पानी निकाल के उसको बंद कर दिया। तो जैसी वो ठंडी हुई तो प्रेशर जो था एयर का कम हो गया, जिसके कारण आउटर एयर ने उसको प्रेस किया, जिसके कारण वो स्क्वीज हो गई। तो बात करते हैं वेरिएशन एयर प्रेशर, जो एयर प्रेशर है वो भी वेरी करता है। तो देखिए जैसे हम अपवर्ड्स मूव करते हैं एटमॉस्फेयर में, हाइट की तरफ जाते हैं, तो ये प्रेशर भी रिड्यूस होता है, क्योंकि एयर के जो, अ, जैसे कि डेप्थ में हमारा लिक्विड में प्रेशर बढ़ता था, उसी तरह ज-, हमारे अर्थ के ऊपर सबसे ज़्यादा फो-, force लग रहा है एयर का। जैसे हम अर्थ से ऊपर की तरफ जाएंगे, हाइट की तरफ जाएंगे, वो प्रेशर भी कम होता जाएगा। तो decrease in air pressure at high altitudes हो, ब-, ब-, कम हो जाता है। तो इसलिए when we move towards higher altitudes हमें ब्रीथिंग प्रॉब्लम आ जाती है, हमें सांस लेना मुश्किल हो जाता है और समटाइम्स हमारे ब्लीडिंग शुरू हो जाती है नोज़ से, क्योंकि हमारे अंदर का प्रेशर बढ़ जाता है, बाहर का कम हो जाता है, जिसके कारण हमारी नस जो है नोज़ की वो फट जाती है और जिससे ब्लड आना शुरू हो जाता है। तो इसलिए जब भी हम क्लाइंबर, क्लाइंबर जो माउंटेन्स पे चढ़ते हैं वो ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाते हैं साथ में, ताकि उनको सांस लेने में दिक्कत ना हो। और जो हमारे एयरक्राफ्ट्स हैं वो उनमें प्रेशराइज कैबिन्स होते हैं, ताकि ऊपर जाने से वहाँ का प्रेशर ना कम हो और जो हमारे पैसेंजर्स हैं और क्रूज हैं वो सेफ रहें।
तो देखिए air pressure also varies with the temperature, temperature के साथ भी वेरी करता है। तो देखिए वी हैव ऑलरेडी लर्न, हमने सेवन्थ क्लास में पढ़ा था, due to uneven heating of the earth surface जो एयर प्रेशर है वो चेंज होता रहता है। एक हॉट प्लेस है, द वार्म एयर वहाँ पे वार्म एयर बन जाएगी और लाइट हो जाएगी और कूलर एयर वहाँ पे जगह लेने के लिए आ जाएगी। Hence air can rush in the form in from एक जगह से हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ रश हो जाती है। जिस फिनोमिना से क्या होता है, लैंड में ब्रिजेज चलती हैं या सी ब्रिजेज हवा चलती हैं, विंड्स चलती हैं, स्टॉर्म्स चलते हैं, इनके कारण भी क्या है प्रेशर का चेंज होता रहता है। तो देखिए इंपॉर्टेंस की बात है एटमॉस्फेरिक प्रेशर की, तो देखिए फर्स्ट है when we drink liquid from with a straw, straw की हेल्प से जब हम लिक्विड को पीते हैं तो स्ट्रॉ में क्या करते हैं, हम जैसे ही सक करते हैं उसमें प्रेशर रिड्यूस हो जाता है, जिसके कारण जो एटमॉस्फेयर है वो प्रेशर उसके ऊपर लगा रही थी लिक्विड के ऊपर वो बढ़ जाता है और लिक्विड हमारी स्ट्रॉ में एंटर कर जाता है, तो जिसके कारण हम उसको आसानी से पी सकते हैं। सेकंड है we sometime use rubber sucker. देखिए रबड़ सकर को यूज़ करते हैं फॉर इंस्टॉलिंग हुक्स रूम में, तो जिसमें जैसे हम सकर को प्रेस करते हैं तो उसके बीच की एयर निकल जाती है, तो हेंस उसके अंदर वैक्यूम क्रिएट हो जाता है और जो आउटर साइड एयर है वो उसके ऊपर प्रेशर बढ़ा देती है, जिसके कारण वो उसको होल्ड कर लेता है चीज़ को, तो जिसके कारण ये किसी चीज़ से चिपक जाते हैं हुक्स। जैसे कि ये शो कर रखा देखिए टेबल को, हमने इसको जैसे ही प्रेस किया इसके अंदर की हवा निकल गई, अब नीचे इनसाइड एयर प्रेशर कम हो गया, आउटसाइड ज़्यादा है तो ये इसके साथ स्टिक कर गई, तो इससे हम इसको आसानी से टेबल को विद बुक उठा सकते हैं। नेक्स्ट देखिए force and pressure की बात करें, force and pressure दो डिफरेंट कंसेप्ट्स हैं। At times we tend to use these words interchangeably, हम force pressure बात करते रहते हैं, तो this need to be avoided क्योंकि ये दोनों में फ़र्क है, force अलग चीज़ है, प्रेशर अलग चीज़ है। तो देखिए ये डिफरेंस की बात करते हैं कॉन्सेप्ट मैप पे। तो देखिए ये कंसेप्ट मैप में क्या है, ये force है, force को बताया force क्या है, नेचर क्या है force का, कि ये पुल पुश कर सकता है, दो बॉडीज के बीच में लगता है, और ये इससे क्या है, ये अपना कॉन्टैक्ट में हो सकता है, बिना कॉन्टैक्ट भी हो सकता है, किसी की डायरेक्शन में भी लग सकता है और इसमें मैग्नीट्यूड भी होती है। तो देखिए ये नेचर है इसका। इफेक्ट की बात करें क्या कर सकता है, जो किसी बॉडी को रेस्ट से मोशन, मोशन से रेस्ट में ला सकता है, ये उसका जो मोशन चेंज कर सकता है, उसकी शेप एंड साइज को चेंज कर सकता है। अब इधर बात करें प्रेशर की, तो प्रेशर क्या है, थ्रस्ट अपॉन एरिया है। और बात करें प्रेशर सॉलिड्स में सिंपल है, लिक्विड्स की बात करें तो हाइट के अकॉर्डिंग लगता है, ये जितना वो डेंसिटी के अकॉर्डिंग ये प्रेशर बढ़ता कम होता है। तो देखिए ये डेप्थ में इंक्रीज होता है, डेंसिटी के अकॉर्डिंग इंक्रीज होता है और सभी डायरेक्शन में इक्वल लगता है, और इसका कंटेनर की शेप से कोई लेना देना नहीं है। और बात करें प्रेशर गैसेज में, तो एटमॉस्फेयर प्रेशर होता है जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्ले रोल करता है हमारे डे टू डे लाइफ में। तो देखिए ये कंसेप्ट था कि प्रेशर जो है और force जो है ये दोनों डिफरेंट थिंग्स हैं। And thanks for watching this video.